Hello students, welcome back to our channel Nirmala classes. Previous video में हमने क्लास सेवन्थ एक्सरसाइज 12.3 का एट्थ क्वेश्चन कंप्लीट कर लिया था। अब हम इसके नाइन्थ क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, जो कि है देखो, what should be value of a. अपन को किसकी वैल्यू निकालनी है? ए की। अपन को ये फाइंड करना है कि ए क्या है। If the value of two x square plus x minus a equal to five, अगर इस वाले एक्सप्रेशन की वैल्यू कितनी दे रखी है? फाइव के इक्वल, और जहाँ पर x इक्वल टू क्या दे रखा है अपन को? जीरो। x की जगह पे जीरो रखना है, a की वैल्यू फाइंड करनी है, x की जगह पे जीरो रखना है, ठीक है। और अपन को एक्सप्रेशन दे रखा है, देखिए आपको सबसे पहले ध्यान रखना है कि x की जगह पे क्या रखना है? जीरो रखना है, x की जगह पे जीरो रखना है। तो अपन को x इक्वल टू ज़ीरो दे रखा है, है ना, और अपन को एक्सप्रेशन दे रखा है two x square plus x minus a equal to five बोल रखा है, ठीक है। और अपन को वैल्यू निकालनी है ए की, तो ए अपने पास नहीं है, ए की अपन को क्या निकालनी है? वैल्यू निकालनी है। तो देखते हैं, सबसे पहले एक्स की जगह पे जीरो पुट कर देते हैं। टू एक्स की जगह पे क्या पुट करना है? जीरो का square plus zero minus a equal to five, ठीक है। एक्स की जगह पे अपन ने क्या पुट कर दिया? जीरो। अब देखो जीरो का स्क्वायर क्या होता है? जीरो इंटू जीरो जीरो होता है, और टू जीरो का क्या होगा? जीरो, तो ये क्या बन जाएगा? जीरो। तो zero plus zero minus a equal to कितना आ जाएगा? फाइव, ठीक है। अब देखो जीरो प्लस जीरो कुछ नहीं होता, जीरो ही होता है। जीरो माइनस ए तो माइनस ए बचेगा, तो माइनस ए इक्वल टू कितना आ जाएगा? फाइव। अब minus a equal to five है तो ये माइनस उधर ट्रांसपोज हो जाएगा, इसको अपन क्या बोलते हैं? ट्रांसपोजिशन मेथड यूज़ करते हैं। तो ए इक्वल टू क्या आ जाएगा अपने पास में? माइनस फाइव। तो अपन ने ए की वैल्यू क्या निकाल ली? माइनस फाइव। तो यहाँ पर ये नाइन्थ क्वेश्चन खत्म हो गया, ठीक है। अगर आपको ये अ, समझ में आया हो और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें। नेक्स्ट वीडियो में हम एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन करेंगे, टेंथ क्वेश्चन, और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you.